Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. आज का टॉपिक है कि अगर आप अपने partner से move on करने का सोचते हैं तो क्या आपके partner को फ़र्क पड़ेगा। टॉपिक आपके समझ में आ गया होगा कि अगर आप अपने partner से move on करने का सोचते हैं तो क्या आपके partner को कोई फ़र्क पड़ता है, चाहे वो partner लड़की हो या लड़का हो, कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो क्या उन्हें फ़र्क पड़ेगा? जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, टाइमलेस है, जब भी आपके सामने आएगी कुछ ना कुछ गाइडेंस ज़रूर मिलेगा। ओके, तो देखते हैं, पूरा फोकस अपने partner पे कीजिए कि क्या आपके partner पर कोई फ़र्क पड़ेगा अगर आप उनसे दूर जाने की कोशिश करते हैं तो उनके दिल की फीलिंग्स क्या रहेगी, उनके दिमाग में क्या चलेगा, आपको लेकर क्या फील करने वाले हैं वो अगर आप उनसे move on होते हैं तो। ठीक है, चलिए तो हम कुछ कार्ड्स निकालते हैं। फर्स्ट कार्ड देखिए, थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड निकल आया है। टॉपिक कितना अच्छा था ना कि क्या अगर आप move on करते हैं तो आपके partner को फ़र्क पड़ता है। तो देखिए, सबसे पहले तो मुझे ये दिख रहा है कि three of swords, page of swords, swords की एनर्जी आ रही है। बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े करेंगे अगर आपने सोचा भी या उनसे बोला भी ना कि मैं move on करना चाहती हूँ या मेरे दिमाग में ये खुरपाती चल रही है, तो सोच लीजिएगा जम के कम्युनिकेशन होएगी, लड़ाई झगड़े सब कुछ। ओके, बहुत ज़्यादा इस तरह की दिख रही है एनर्जी। फिर हम डीप फीलिंग्स देखेंगे कि वो क्या करेंगे। ओके, लीजिए फाइव ऑफ वॉन्ड्स, मत सोचिए मत सोचिए, ठीक है, मगर देख लीजिए रीडिंग को। और क्वीन ऑफ सोर्ड्स। ओके, क्योंकि अगर आप सोचें ऐसा कि मुझे move on करना चाहिए तो आपके partner है ना बहुत ज़्यादा एक्शन ले लेंगे। किंग ऑफ सोर्ड्स के, नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में दिख रहे हैं। <laughs> मुझे हंसी आ रही है रीडिंग करते हुए, ऐसा लग रहा है कि पता नहीं हरमिट, हरमिट मोड पर चले जाएंगे भाई, वो देवदास बन जाएंगे। नाइन ऑफ कप्स, कार्ड्स आपको दिख रहे होंगे आई होप। ये वाला कार्ड नहीं दिख रहा है, चलिए इसे यहाँ रख देते हैं। ओके, फोर ऑफ पेंटिकल्स, दो कार्ड और ले लेते हैं। चलिए थ्री कार्ड्स निकला है। चैरियट का कार्ड है, मैं यहाँ रख देती हूँ चैरियट को। ओके, दिख रहा है ना। हैंग्ड मैन, स्टक हो जाएँगे। अब टावर, ओके, चलिए फीलिंग्स तो मैंने देख ली और ये है थ्री ऑफ कप्स, सोचिए भी मत, ओके। अगर आप move on करने का सोचते हैं तो आपके जो partner हैं वो क्या रिएक्ट करेंगे, क्या रिएक्शन हो सकता है उनका और क्या फीलिंग्स रह सकती है। सबसे पहले तो आपके जो partner हैं आपसे यहाँ पर मैं बता दूँ, चाहे आप हस्बैंड के लिए देख रहे हैं और चाहे अपने एक्स के लिए देख रहे हैं, अपने क्रश के लिए देख रहे हैं या अपने partner के लिए, अपने पर्सन के लिए, आप जिसके लिए, ठीक है, सेम जेंडर के लिए भी देख रहे हैं तो भी किसी के लिए भी देख रहे हैं, तो मैं ये बता दूँ कि वो दिल से आपको इतना चाहते हैं कि एक पल भी आपको दूर नहीं रहने दे सकते, ठीक है। मुझे क्लियर दिख रहा है, अगर आप उनसे दूर जाने की बात करेंगे तो वो पर्सन को कुछ हेल्थ इशू हो सकते हैं या फिर उनका दिल बहुत बुरी तरह से टूट सकता है, उनके दिल को बहुत ज़्यादा ठेस पहुंच सकती है, आइसोलेट में आइसोलेशन उनको हो सकता है या फिर किसी से बात नहीं कर सकते हैं। इस तरह का मुझे दिख रहा है कि अगर आपने उनसे move on करने का सोचा तो ये partner की तबीयत ख़राब हो सकती है। क्यों? क्योंकि ये बहुत दिल से आपसे प्यार करते हैं, भले ही आप लोगों के बीच में बातें थोड़ी-थोड़ी बातों पे ख़राब हो जाती हो। अगर हस्बैंड वाइफ देख रहे हैं तो मैं ये बता दूं कि आप लोगों की लड़ाई झगड़े होते होंगे, पर ये पर्सन आपसे प्यार करते हैं, बाद में आपके लिए स्टैंड भी लेते हैं, खड़े भी हो जाते हैं और आपसे अच्छा बिहेव भी करते हैं। हर किसी के बीच में लड़ाई झगड़े होते हैं। और जो लोग अनमेरिड हैं उनको मैं बता दूँ कि ये partner आपसे रूठते हैं, छोटी-छोटी बातों पे गुस्सा भी होते हैं, पर प्यार बहुत करते हैं, आपसे दिल से प्यार करते हैं, बहुत ट्रू लव फीलिंग्स है इनकी। आपके साथ में परिवार, फैमिली सब कुछ देखते हैं। ये नाइन के नाइन कप्स आपको देना चाहते हैं, अपने इमोशंस, अपना प्यार सब कुछ आपको देना चाहते हैं, ठीक है। अगर आप इनसे दूर जाने की कोशिश करते हैं तो सबसे पहले तो इनका मुझे यही दिखा। और ये जो पर्सन है मुझे लग रहा है कि एज में छोटे हो सकते हैं, काफ़ी लोगों के पर्सन जो हैं एज में छोटे हैं तो ये इनमैच्योर वाली एनर्जी में रहते हैं और ज़रा सा भी अगर आप इनसे कुछ ऐसा मजाक कर लेते होंगे ना तो ये सहन नहीं कर पाते होंगे, ठीक है। इनमें सहन शक्ति बहुत कम है। अगर इनकी लाइफ में कोई ऐसा पर्सन है जिसके कहने से ये पर्सन चलते थे तो मैं ये बता दूं कि ये अगर आप move on होने का सोचें और वो पर्सन इन्हें मना भी करे ना कि हाँ हाँ ठीक है कर लो, तो ये उस समय भी स्टैंड ले लेंगे, ये किसी की नहीं सुनने वाले हैं। हंड्रेड परसेंट ये किसी की नहीं सुनेंगे। अगर आप इनसे दूर होने की सोचेंगे ना तो ये पर्सन बवाल मचा देंगे, बहुत ज़्यादा अपनी एनर्जी दिखा देंगे। आपने कभी इनका ऐसा रूप नहीं देखा होगा, ऐसा बिहेवियर नहीं देखा होगा, ये उस बिहेवियर में आ जाएंगे। कुछ लोगों के पर्सन हर्मिट मोड पर जा सकते हैं, बहुत सीधे साधे हो सकते हैं, ठीक है। और कुछ लोगों के पर्सन तो अगर आपने इनसे दूर जाने की बात करी तो ये आपको अगर दूर हैं फ़ोन पे लॉन्ग डिस्टेंस और आप इनसे मजाक में भी ये बोलेंगे तो ये फ़ोन पर ही आपको इतना रूडली बिहेव करेंगे और बातें सुनाएँगे कि आप आपके दिमाग जो है ना ठिकाने आ जाएँगे। तो मुझे यहाँ यही लग रहा है कि आप इनसे दूर जाने की तो बात बिल्कुल नहीं कीजिए। क्यों? क्योंकि ये ये टावर सहन नहीं कर पाएँगे, आपसे दूर रहना इनके बस की बात नहीं है और ये भागे चले आ जाएँगे आपके लिए, ठीक है। अगर आपने इनसे दूर जाने की बात करी तो ये दौड़े चले आएँगे, आपके लिए स्टेप ले लेंगे, कुछ ना कुछ एक्शन लेंगे, आपसे कम्युनिकेशन कर सकते हैं तुरंत के तुरंत, अगर आप इनसे इस तरह की बातें करेंगे तो। और इसका नुकसान भी आप ही को होगा क्योंकि ये टावर का कार्ड निकला है और अगर आप इनसे इस तरह की बात करेंगे तो ये आपके लिए टावर वाली एनर्जी में भी आ सकते हैं, लड़ाई झगड़ा भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप दूर जाने के लिए इनसे ये कहते हैं कि यार आपका फैमिली इशू है या घर वाले नहीं मान रहे हैं, तो ये सबसे फाइट करने को भी तैयार है आपके लिए, सारी दुनिया से लड़ने को तैयार है। तो यहाँ पर अगर आप इन पर्सन से दूर जाने की कोई बात करेंगे या इनसे मूव ऑन होने की बात करेंगे तो ये पर्सन आपको दूर नहीं जाने देंगे और ना ही आप जा सकते हो। भले ही आप आ, मन में सोचो कि यार मैं मूव ऑन हो जाती हूँ या मैं इस पर्सन को छोड़ देती हूँ या मैं इस हस्बैंड को छोड़ देती हूँ, पर आप भी अपने दिल से नहीं छोड़ सकते क्योंकि आप भी उनसे बहुत प्यार करते हैं और आपके पर्सन भी आपसे बहुत ट्रू लव करते हैं। उनके दिल में सिर्फ आपके लिए प्यार है। जब भी आप साथ होते हैं तो खुशियाँ रहती है, सेलिब्रेशन होता है, आपकी लाइफ में हमेशा प्यार रहता है। मुझे यहाँ दिख रहा है, देखिए आपके जो पर्सन है ना बहुत ही प्यारे हो सकते हैं। हो सकता है इनकी एनर्जी थोड़ी सी एम्परर वाली है, पर ये एक्शन और जब भी आपके लिए कोई बात आती है स्टैंड लेने की तो ये हमेशा तत्पर रहते हैं ये पर्सन, और इनका ईगो ज़रूर रहता है। तो आपको ऐसा लगता है कि ये पर्सन आपसे प्यार नहीं करते हैं, पर मैं बता दूं कि ये बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं आपसे। और अगर आप इनसे मूव ऑन होने की सोचें तो ये पर्सन बहुत नाराज़ हो जाएंगे, बहुत गुस्सा करेंगे। इनके दिमाग में है ना आपके अलावा कोई नहीं चलता है। पूरे टाइम ये यही सोचते हैं कि आपके साथ में ही इनका जीवन है, इनका प्यार आप हो, आप इनकी लाइफ हो। आपसे दूर रहने पर ये पर्सन ये सोचते हैं कि मैं कैसे जीऊँगा, मेरी ज़िंदगी कैसी हो जाएगी, मैं कैसे अपनी लाइफ में स्ट्रगल कर पाऊँगा, कैसे आगे बढ़ पाऊँगा। आपके बिना एक पल भी आगे बढ़ना इस पर्सन के लिए मुमकिन नहीं है। देखिए यहाँ पे हर्मिट का कार्ड है, तो ये बंदा किस तरह से धीरे-धीरे चल रहा है, है ना। तो आपके पर्सन तो बिल्कुल भी चल नहीं पाएंगे, आपके बिना एक कदम भी नहीं चल सकते हैं। तो इनका यही मानना है कि आपके बिना तो ये पर्सन एक, एक पल भी नहीं चल सकते हैं।
ठीक है। और कुछ लोगों के पर्सन तो मुझे लग रहा है स्टक हो जाएँगे, बिल्कुल उनको कुछ समझ नहीं आएगा कि यार ये लाइफ में अचानक से हो क्या गया है, क्यों ये मुझसे move on होना चाहती है, मुझसे कहाँ कोई गलती हो गई है, ऐसा मुझे दिख रहा है। काफ़ी लोगों के पर्सन अगर आप उनसे move on होने की सोचते हैं या उनसे बोलते हैं तो वो आपको कॉल मैसेज कर सकते हैं, अचानक से पूछते हैं, पूछ सकते हैं कि ऐसा क्या हो गया अचानक से जो आप मुझसे बात नहीं कर रही हैं, मुझसे दूर जाने की बातें कर रही हैं, मुझसे कोई गलती हो गई या इस तरह का मुझे दिख रहा है। लेकिन ये पर्सन का प्यार जो है ना बहुत ट्रू लव है। अगर आप इनसे दूर जाने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल मत सोचिए, क्योंकि ये पर्सन आपको तहे दिल से प्यार करते हैं, आपके लिए एक्शन लेने को भी तैयार हैं, दूसरों से लड़ने के लिए भी तैयार हैं, सबसे बात करने को तैयार हैं। अगर ये फैमिली वालों से बात नहीं कर रहे थे या कोई इशू था आप लोगों के बीच में जिसके कारण आप move on होने का सोच रहे थे या इस पर्सन को छोड़ने की सोच रहे थे, तो यहाँ मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन स्टेप लेंगे। चैरियट का कार्ड निकला है, बहुत जल्द कुछ ना कुछ एक्शन लेते हुए दिख रहे हैं मुझे ये पर्सन। ओके, चलिए हम कुछ इमेजेस देख लेते हैं। अगर इमेजेस आपके partner के नाम के हों या आपके नाम के हों, ठीक है, तो आप मैच कर लीजिएगा और कुछ मैसेज भी देख लेते हैं। चलिए देख लेते हैं। ओके, तो मैं यहाँ कुछ इमेजेस निकाल लेती हूँ और नंबर, ओके, इतने इमेजेस ले लेते हैं हम। ओके, चलिए सबसे पहले जो मुझे दिख रहा है डब्लू, आपका या आपके partner के नेम हो सकते हैं। टी, ओ, पी, पी से आपका नेम आता हो या आपके partner का। डब्लू रिपीट आया है। डी, के हो सकता है आपका या आपके partner का नेम। डब्लू रिपीट यहाँ है कोई, बताइएगा मुझे। एल, डी, आई, आई भी रिपीट है। T, L, R, N, D, D से मेरा नाम आता है, चलिए छोड़ दीजिए। वी, बी। ओके, ठीक है, सिक्स नंबर आपको बहुत ज़्यादा दिख रहा होगा। वाह, डबल सिक्स दिख रहा है, हंड्रेड परसेंट डबल सिक्स दिख रहा है, फाइव दिख रहा है आपको, ज़ीरो ओ ले लीजिए उसे। थ्री नंबर आपको बहुत ज़्यादा दिख रहा है, या आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है, आपके partner की डेट ऑफ बर्थ हो सकता है। Five six four three and two. Okay, तो ये इमेजेस हैं, आप देख लीजिए आपका या आपके partner के नेम का कुछ आता हो तो। ओके, ठीक है, चलिए कुछ मैसेजेस देख लेते हैं। यहाँ पर कुछ मैसेज है, हम निकाल लेते हैं, इसमें से कुछ मैसेज ले लेते हैं, इतने ले लेते हैं। चलिए देखिए, अमेजिंग कनेक्शन। तो जो आपके partner है ना, उनको ये कनेक्शन जो है ना अमेजिंग कनेक्शन लगता है। उन्हें ऐसा लगता है कि ये कनेक्शन जो है यूनिवर्स का बनाया हुआ है, इस रिश्ते जैसा कोई रिश्ता ही नहीं है। यहाँ से अगर आप move on होने का सोच रहे हैं ना तो बिल्कुल मत सोचिए, क्योंकि ये जो है डिस्टेंस, देखिए डिस्टेंस अगर आपके बीच में आ गया ना तो आपके partner नहीं रह पाएंगे, ना ही आप रह सकते हो। दूरियां ना ही ये partner सहन कर सकते हैं, ना ही आप। आप लोगों के बीच में बिल्कुल भी ये दूरी वाली बातें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। भले आप लोगों के बीच में कितनी भी लड़ाई झगड़े होते हों, पर प्यार यहाँ बहुत सारा मुझे दिख रहा है। देखिए, can I call you, तो हो सकता है कि अगर आप इनसे इस तरह की बात करें तो ये कॉल के लिए ज़रूर या तो कॉल आ सकता है या खुद आप इन्हें कॉल करेंगे। पॉजिटिव, तो ये पर्सन आपको कह रहे हैं पॉजिटिव सोचिए, नेगेटिव बातों में कुछ नहीं रखा है। अटैचमेंट, ठीक है, तो ये जो आपके साथ में अटैचमेंट फील करते हैं ना, वो किसी के साथ में नहीं करते हैं, और आप भी ये अटैचमेंट किसी और के साथ में फील नहीं करते हैं। ठीक है, हो सकता है कि ये पर्सन कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, आप अटके हुए हैं, इसलिए आप ये सोच रहे हैं move on होने की। पर मैं ये बता दूं कि ये थोड़ा टाइम ले रहे हैं, लेकिन कोई ना कोई स्टेप ज़रूर लेंगे, क्योंकि चैरियट का कार्ड निकला है, नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड निकला है। थोड़ा टाइम लगेगा पर ये पर्सन स्टक हैं और ये एक्शन लेंगे। हो सकता है आपके जो पर्सन हैं जेमिनाई हो, आप लोगों के बीच में कोई न- हो सकता है बहुत ज़्यादा रिच हो, इस कारण भी आप लोगों के रिश्ते में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है। आपके फैमिली वाले नहीं मान रहे हैं, या फिर आप रिच हो सकते हैं। तो इस तरह का यहाँ दिख रहा है। कैप्रिकॉन हो सकते हैं आपके पर्सन या आप। Can we take again Aquarius, नो, ओके, यहाँ एक पूरा क्लियर आपके लिए जवाब निकला है, देख लीजिए। नो, ओके, अगर आप move on होने का सोच रहे हैं तो आपके लिए यही निकला है, नहीं वेट कीजिए थोड़ा सा, मैं आ रहा हूँ, रुक जाओ, ऐसा मत करो। सेफ, ओके, हमारा रिश्ता सेफ है और आप इनके साथ में सेफ फील करते हैं। फ्यूचर देखिए, जब आप इनके साथ में फ्यूचर देख चुके हैं, फ्यूचर की प्लानिंग कर चुके हैं, सारी चीज़ें आपने इनके साथ में फील की है, देखी है, तो फिर आप move on करने का क्यों सोच रहे हैं? यहाँ यही यूनिवर्स बता रही है और आपके partner भी आपको यही मैसेज दे रहे हैं कि हम लोगों ने फ्यूचर प्लानिंग की थी, एक साथ रहने की बातें की थी और आप हमसे दूर रहने की बातें कर रहे हो। बिग वेडिंग, देखिए आपके पर्सन आपके लिए सोच रहे हैं कि हम लोगों की शादी होगी, बहुत अच्छा प्रोग्राम होगा, ये सारी चीज़ें वो सोच रहे हैं। वर्गो हो सकते हैं आपके पर्सन या आप। Give me a chance, okay, अगर किसी के पर्सन बाहर चले गए हैं, कोई बात हो गई है या लड़ाई झगड़े हो गए हैं या कुछ इश्यू हो गया है, तो प्लीज़ बोल रहे हैं गिव मी अ चांस। एक चांस तो बनता है। मेरे जो प्यारे प्यारे व्यूवर्स हैं जो देख रहे हैं, चाहे लड़की हो या लड़का हो, आप बहुत स्पेशल हैं। आपके पर्सन की नज़रों में आपकी बहुत वैल्यू है, वो आपको बहुत खूबसूरत मानते हैं, बहुत स्पेशल मानते हैं, अपनी लाइफ का एक ऐसा पार्ट मानते हैं कि उनकी लाइफ आपके बिना बिल्कुल भी नहीं चल सकती है। ओके, लव, लास्ट मैसेज कितना प्यारा निकला है। लव, आप लोगों के बीच में जो रिलेशन है ना, जो रिश्ता है ना, इसमें प्यार तो बहुत सारा प्यार है, पर स्टेप नहीं ले पा रहे हैं, कहीं फंसे हुए हैं, ठीक है। तो रीडिंग आई होप आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। मैं आपके मैसेज हमेशा पढ़ती हूँ और आप मैसेज मुझे सेंड कर सकते हैं, ओके। और यूनिवर्स को ज़रूर कमेंट में लिखिए कि थैंक यू यूनिवर्स, क्योंकि यूनिवर्स ही हमें सही रास्ता दिखाती है, ओके।